हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ शाम की छोटी छोटी भूख के लिए फटाफट से बनने वाली नमकीन की वीडियो। तो ये फटाफट से बन जाती है दो मिनट में और खाने में भी बढ़िया लगती है, टेस्टी एकदम। तो ये मैंने पोहे से बनाई है और ये किस तरीके से बनाई है उसी की वीडियो आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ। लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पर सारा सामान ले लिया है। तो इसमें ज़्यादा नहीं, ये मैंने एक कटोरी ले लिया है पोहा, थोड़े से ले लिए मूंगफली के दाने और एक साबुत लाल मिर्च के टुकड़े तोड़ लिए हैं और थोड़ा सा ले लिया करी पत्ता। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये सारा सामान ले लिया है। तो इसी से मैं अपनी चटपटी तीखी नमकीन बनाने वाली हूँ। तो इस कटोरी में निकालूँ मैं थोड़े से मसाले, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा नमक डालना है, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ी सी डालनी है हींग। अगर आप चाहें तो सिर्फ नमक भी डाल सकते हैं सिंपल, बाकी और कुछ अगर आपको मसाले पसंद नहीं है नमकीन में तो आप सिर्फ प्लेन नमक भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा घी चढ़ा लिया है सबसे पहले कढ़ाई में और इसमें डाल दूँगी मूंगफली के दाने। मूंगफली के दानों को अच्छे से भून लेंगे, जब तक ये अच्छे से चटक नहीं जाते तब तक इन्हें भून लेंगे हम, बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर। अब ये देखिए हमारे मूंगफली के दाने भुन गए हैं, तैयार हो गए हैं। तो इन्हें निकालेंगे हम एक कटोरी में और इसी कढ़ाई में फिर चिकनाई चढ़ाकर फ्राई कर लेंगे अपना पोहा। तो अब मैंने मूंगफली के दाने साइड निकाल लिए हैं। अब बिल्कुल हल्की सी चिकनाई चढ़ानी है, बहुत थोड़ी सी चिकनाई चढ़ानी है, ज़्यादा नहीं। और जब वो चिकनाई गर्म हो जाएगी तो उसमें डाल देना है करी पत्ता और साबुत लाल मिर्च जो हमने टुकड़े किए थे वो। अच्छे से चटकने के बाद इसमें डाल देंगे हम अपना मसाले और मसाले अच्छे से मिक्स करने के बाद डाल देंगे इसमें हम अपना पोहा। तो यहाँ पर मैंने मसाले अच्छे से मिक्स कर दिए हैं, हल्दी का कलर भी अच्छा आ गया है। तो अब डाल देते हैं इसमें पोहा और पोहा डालने के बाद दो से तीन मिनट तक इसे चलाना है, जिससे कि हमारा पोहा अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। अभी पोहा हमारा अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगा, उसके बाद हम गैस बंद कर देंगे और इसमें डाल देंगे अपनी मूंगफली की गिरी। ये देखिए ये अच्छे से क्रिस्पी हो गया है हमारा पोहा। तो ये डाल दी मैंने इसमें मूंगफली की गिरी, अच्छे से मिक्स करूंगी और गैस को बंद कर दूंगी। आप चाहें तो इसे छः से सात दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं और चाहें तो साथ के साथ भी खा सकते हैं।
ये देखिए, ये तैयार हो गई है हमारी नमकीन। तो आप सभी भी ट्राई कीजिए और आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.